Hello students, welcome back again. YouTube community में आज हमने एक पोल क्रिएट किया है कि हम Live Classes स्टार्ट करने जा रहे हैं यूट्यूब पर। तो फर्स्ट सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर या फिर फिफ्थ सेमेस्टर, जिसके जितने ज़्यादा वोट होंगे हम उसी क्लास का टॉपिक स्टार्ट करेंगे लाइव क्लास में। तो जल्दी से जल्दी आप उस जो हमने पोल क्रिएट किया है वहाँ पर आप अपना वोट ज़रूर दें और आप जिस भी सेमेस्टर से बिलोंग करते हैं, जिस भी सेमेस्टर की क्लासेस चाहते हैं, आप डेफिनेटली वहाँ पर बताइएगा। और हाँ, कमेंट करके आप अपना सूटेबल टाइम भी बता सकते हो। मेजोरिटी में हम देखेंगे कि स्टूडेंट के पास कौन सा टाइम सही रहेगा, इवनिंग टाइम सही है, मॉर्निंग टाइम सही है, या फिर मिड जो डे हमारे पास आफ्टरनून टाइम सही रहेगा। तो आप ये कमेंट में बता सकते हो। ओके, तो ये पोल आपको ज़रूर से ज़रूर यहाँ पर इसका वोट देना है, मतलब कि अपने फ्रेंड्स को भी बताना है, ज़्यादा से ज़्यादा वोट यहाँ पर करें ताकि इसमें हम जज कर सकें कि फर्स्ट या थर्ड या फिर फिफ्थ सेमेस्टर कौन सा हमें स्टार्ट करना है। अब यहाँ पर बात करते हैं कि अभी जो हम Live Classes का यहाँ पे शेड्यूल आपको दिखाई दे रहा है, एट्थ अगस्त इंडिटरमिनेट फॉर्म हम करेंगे कंप्लीट, नाइन्थ अगस्त को हम करेंगे formation of partial differential equation and tenth August को हम करेंगे numerical analysis chapter first finite differential operator. तो ये जो तीनों टॉपिक्स हैं ये हम कंप्लीट एक ही क्लास में करने वाले हैं। ये भी आपको Live Classes में करवाए जाएंगे, लेकिन जो यूट्यूब पर क्लासेस हम यूट्यूब पर जो स्टार्ट करने जा रहे हैं इसमें थोड़ा सा तीन से चार दिन का टाइम लग सकता है, क्योंकि अभी हमने पॉल क्रिएट किया है। तीन से चार दिन स्टूडेंट्स के वोट्स हम देखेंगे कौन से सेमेस्टर के लिए ज़्यादा वोट आते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम वहाँ पर शेड्यूल आपको प्रोवाइड करेंगे, उसके अकॉर्डिंग हम क्लासेस लेंगे। ये जो शेड्यूल आप देख रहे हो इसके अकॉर्डिंग हम जो क्लासेस लेने जा रहे हैं ये new era maths एप्लीकेशन पर सभी स्टूडेंट्स के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, यानी आप इन क्लासेस को free of cost complete chapter करने के लिए बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हो। आपको केवल new era maths application download करना है, नोटिफिकेशन आपके पास आ जाएगा क्लास का और आप तुरंत जो वो उस क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। ये क्लासेस इवनिंग टाइम में रहेंगी। टाइम क्या रहने वाला है, ये फाइव टू सेवन के बीच में हमारी क्लासेस रहेंगी इवनिंग में, और डेट्स आपको यहाँ पे बता दी गई है, eighth ninth and tenth August. Clear? तो सभी स्टूडेंट अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर से ज़रूर बताइएगा कि new era maths एप्लीकेशन पर आप इन Live Classes को ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, अब यहाँ पर जो इन Live Classes में हम जो स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करवाने वाले हैं, जैसे कि हमारे पास है इंडिटरमिनेट फॉर्म, अभी कैलकुलस में है, ये नया नया चैप्टर ऐड हुआ है फर्स्ट सेमेस्टर के लिए। जिन स्टूडेंट्स के रीअपियर है वो एडवांस कैलकुलस में इस चैप्टर को पढ़ते हैं, जो हमारा ओल्ड सिलेबस था, क्योंकि अभी तो एनईपी के अकॉर्डिंग सिलेबस चेंज हो रहा है फर्स्ट सेमेस्टर से, तो ये चैप्टर हर यूनिवर्सिटी में मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये आपको करना ही करना पड़ेगा। इसको आप ऑप्शनल चैप्टर्स में नहीं ले सकते, आप चाहे किसी भी यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हैं। इसीलिए मैंने इन चैप्टर्स को लिया है कि जो हमें यूनिट वाइज जो इम्पोर्टेंट चैप्टर्स करने होते हैं उनमें से ये एक चैप्टर है फर्स्ट यूनिट में, ये सेकंड जो चैप्टर है ये आपको करना ही करना पड़ेगा, मतलब आप इसको स्किप नहीं कर सकते हो। जिन स्टूडेंट्स को रीअपियर है, सबसे ज़्यादा स्कोरिंग चैप्टर यही है, सबसे ज़्यादा स्कोरिंग। इसके साथ साथ जो आजकल हमारे जो टीचर्स के लिए चल रहे हैं, पीजीटी स्क्रीनिंग टेस्ट जो चल रहे हैं उसमें, या फिर कहीं अदर जहाँ पर ग्रेजुएशन का सिलेबस दिया जाता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, उससे रिलेटेड भी क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे कि इनडिटर्मिनेट फॉर्म से किस टाइप के क्वेश्चंस बन रहे हैं। तो ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके ग्रेजुएशन के लिए, तो इंपॉर्टेंट है ही, आपके जो स्क्रीनिंग टेस्ट होंगे या फिर आगे जाकर के आपको कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम देना जहाँ पर आपको ग्रेजुएशन का मैथ्स यूज़ करना होता है, वहाँ पर ये चैप्टर भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसको हम डिटेल से करेंगे। बात करते हैं formation of partial differential equation. Partial differential equation यहाँ पर थर्ड सेमेस्टर में, अभी जो कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी लगा लीजिए या फिर सीआरएस यूनिवर्सिटी लगा लीजिए, तो इनमें थर्ड सेमेस्टर में जो पेपर अप्लाई हो रहा है ये हो रहा है डिफरेंशियल इक्वेशन। उस डिफरेंशियल इक्वेशन में ओडी प्लस पीडी आपको पढ़ना है। तो वहाँ पर पीडी में जो पहला चैप्टर है वो यही है, formation of partial differential equation. Jin students को रीअपियर है वो भी यहाँ से बिल्कुल इजीली इस चैप्टर को कर सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा जो स्कोरिंग चैप्टर है ये और बहुत ही इम्पोर्टेंट भी है। ओके, न्यूमेरिकल एनालिसिस का चैप्टर फर्स्ट, न्यूमेरिकल एनालिसिस वाकई में एक स्कोरिंग बुक है और इसको करना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ग्रुप्स एंड रिंग्स और रियल एनालिसिस स्टूडेंट्स को जिनको रीअपियर है उनके लिए सबसे ज़्यादा सूटेबल बुक यही रहती है न्यूमेरिकल एनालिसिस। तो इसीलिए हम इसका फर्स्ट चैप्टर लेकर चले हैं कि हम न्यूमेरिकल एनालिसिस के सारे चैप्टर्स Live Classes में डिस्कस करेंगे। सो डाउनलोड कीजिए definitely new era maths application, link आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई भी आपकी क्यूरी है तो आपको नंबर्स गिवन है, आप कॉल कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय, टेक केयर।